हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे KEN vs LES full state plus info, यानी कि kenya vs lesotho के बीच जो मैच नंबर चौदहवां खेला जाना ICC men's T twenty world cup 2024 sub regional qualifier A के मैचेस ये सारे चल रहे हैं। इक्कीस नंबर को ये मैच भी एक बजे से होगी, यानी कि एक बजे ही दोपहर एक बजे से दो मैचेस है। आपको जो भी मैच खेलने हैं खेल सकते हैं। दोनों मैच जीएल के लिए बहुत अच्छी है, मिनी जीएल जीएल के लिए आपकी अच्छी रैंक आ सकती है। वेन्यू जो रहेगा integrated polytechnic regional centre Kigali का रहेगा। पिच रिपोर्ट आर्टिफिशियल विकेट है, यहाँ पे अच्छे खासे बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों को हेल्प है, बट स्पिनर को थोड़ा सा एडवांटेज रहता है। स्पिनर अच्छे खासे विकेट लेके जा रहे हैं, तीन से चार विकेट एक एक स्पिनर भी लेके जा सकते हैं। जो जरूरी रहेगी वो रहेगी अपडेट। अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम से अगर जुड़ना चाहते हैं, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना, विदाउट लिंक के आते हैं तो हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं kenya के टीम। kenya के टीम इस सीरीज में अभी तक क्या की है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। दो मैचेस पहले के जो है not result हुए थे बारिश के कारण, और दो लास्ट के दो कल के दिन जो दो मैचेस खेले हैं, दो में से दो मैचेस विन किए। इनके तरफ से जो पुष्कर शर्मा जो कि तीन मैचेस खेले थे, तीनों मैचेस में ओपन आए थे, लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है। लास्ट मैच में इनको नहीं खिलाएगा। लास्ट मैच में जो है ऋषभ वर्धन आए थे जो कि हमारे टीम में थे, एक डिफरेंशियल पिक बनी पैंतालीस, हमने कहा था कि ये ओपन ही करते हैं, तो एक लेफ्टी के बदले अगर लेफ्टी आते हैं तो हो सकता है ओपन ही करेंगे। और हो सकता है कि आज के दिन फिर से आपको पुष्कर शर्मा दिख जाए। जब भी सामने की स्ट्रॉन्ग सामने स्ट्रॉन्ग टीम रहती है तब ऋषभ वर्धन को ये लेके आते हैं, क्योंकि अभी पुष्कर शर्मा जो है उतना एक्सपीरियंस नहीं है, बट ऋषभ को बहुत एक्सपीरियंस है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो आज के दिन फिर से वन साइडेड मैच का आप देख सकते हैं, इसलिए पुष्कर शर्मा आज के दिन खेल सकते हैं। अभी के लिए जो है ऋषभ जो है नहीं खेलने चाहिए, बट हो सकता है कि ऋषभ ही खेल जाए, ये कहना मुश्किल है, ये टीम का कॉल रहेगा। तो खिलाड़ी शानदार है, ऋषभ आपको पार्ट टाइम बॉलिंग देते हैं, बट बॉलिंग उतनी नहीं करते हैं, पार्ट टाइम कर लिए थे, एक विकेट लेते जो कि अपने लिए अच्छी बात थी। पैंतालीस किए थे बत्तीस गेंदों में, बिल्कुल अच्छी पारी थी। बाकी कोलेंस अब ये कन्फर्म है खेलेंगे और जो है ये ओपन करेंगे। ये भी पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, बट अभी तक बल्लेबाजी मैंने कहा था कि ये गेंदबाजी बहुत ही कम करते हैं, बट बल्लेबाजी शानदार है। आप देखेंगे चार में से तीन मैचेस में not out है और एक मैच में not out नहीं भी थे, फिर भी उन्होंने सोलह गेंद में चौवालीस कर दिए थे। एक शानदार सीबीसी के ऑप्शन रहने वाले हैं, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। बाकी इरफान करीम तो एक विकेट कीपर बल्लेबाज, शानदार विकेट कीपर बल्लेबाज है, जब भी मौका मिलेगा ये अच्छी पारी खेल के जाएंगे। रा, राकिब पटेल भी पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, बट लास्ट मैच में चार ओवर की गेंदबाजी कर लिए थे, एक विकेट लिए थे और नंबर चार पे आते दिख जाएंगे। एक अच्छे सीबीसी के भी ऑप्शन रहेंगे अगर पहले बल्लेबाजी आती है तो। तंजील शेख आज के लिए फिर से ट्रम्प पिक जीएल पिक रहने वाली है, आप बिल्कुल ट्राई कर लेंगे। मैंने कल कहा था कि सम ओवर गेंदबाजी कर लेंगे, यानी कि कुछ ओवर गेंदबाजी करेंगे, दो ओवर की गेंदबाजी किए, दो ही ओवर करवाया गया, बिल्कुल जीएल में आप बिल्कुल ट्राई कर लेंगे। सचिन बुदिया जो कि टीम के कैप्टन हैं, आप देखेंगे लास्ट मैच में इन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, बट ये सारे मैचेस में गेंदबाजी नहीं करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना है। बाकी लुकास नंडासन की बात कर ले तो लुकास जो है इनके जो पह, ए, कल के जो पह, कल के दिन का पहला मैच में चार ओवर की गेंदबाजी, एक मेडन पाँच रन एक विकेट लिए थे।
बाकी लास्ट मैच में जो है एक एक ओवर की ही गेंदबाजी करवाई गई थी। बाकी यहाँ से आप इनको ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं, या नहीं तो इग्नोर भी कर सकते हैं। सेम नंगोची इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपके टीम में होने चाहिए, आप जीएल में सीबीसी भी ट्राई कर लेंगे। बाकी नेल्सन ओडेम्बायो की बात कर ले तो आपको मैं बता रहा हूँ, बताया था ही पहले कि ये पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, बहुत ही नीचे बल्लेबाजी भी कर रहे हैं। पहले ये ठीक ठाक करते थे बट अभी इनके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, इसलिए ज़्यादा इनको मौका नहीं मिल रहा है। बाकी पीटर जो कि कल के दिन के पहले मैच में मैं बताया था कि ये ट्रम्प पिक रहने वाली है जीएल, और आपने देखे छः विकेट लेके गए थे, आप देख लीजिए लास्ट मैच में इनको बॉलिंग ही नहीं मिली। तो ये रहता है कि कुछ मैचेस में जो वन साइडेड मैचेस होते हैं तो ये लोग एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं। तो इस मैच में भी पीटर कॉलेज एक अच्छे ऑप्शन रहने वाला है, पीटर लंगट, इनका ध्यान रखिएगा, खिलाड़ी आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं इस मैच में। बराज पटेल जो कि कंफर्म है कि चार ओवर की गेंदबाजी आपको देंगे और ये सीबीसी के सबसे बेस्ट ऑप्शन निकल के आ रहे हैं, आप इनको सीबीसी ट्राई कर लेंगे। विराज पटेल अच्छे विकेट टिकट बॉलर है। अब आप यहाँ से kenya के फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे, कॉलेज से वायो जो भी प्लेयर है, इनके जो पुराने टी ट्वेंटी या डोमेस्टिक जो भी खेल के आए हैं उनके जो है यहाँ पे सारे प्लेयर के स्टेट दे देंगे। अगर यहाँ से कोई न्यू प्लेयर खेलते हुए दिखते हैं तो आप उनको ट्राई कर लेंगे। जैसे सुखदेव सुखदीप सिंह जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, ये भी ओपनिंग गेंद बल्लेबाजी कर लेते हैं, जब भी आएंगे ओपनिंग ही करेंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी इमानुअल बूंदी अगर खेलते हैं तो सोलह मैचेस में आप देखेंगे सत्रह विकेट लिए हैं, तो इन लोगों का आपको ध्यान रखना है अगर खेलते हैं तो। बाकी यहाँ से आप बात कर ले इनके जो अगेंस्ट खेले हैं lesotho lesotho की टीम, इनके तरफ से ओपन जो है दो मैचेस में आए थे इनके विकेट कीपर टल, सी टलाई जो कि इनके टीम के कैप्टन भी है। आप देखेंगे दो मैचेस में दस छः किए हैं, बट लास्ट मैच में वन डाउन आके बयालीस किए थे सैंतीस गेंदों में, तो ठीक ठाक ऑप्शन है। बाकी नौ मैचेस में एक सौ बिरासी रन, हाई स्कोर फोर्टी टू का, स्टार रेट एक सौ एक का। यही मेपेटी की बात कर ले तो मेपेटी गब्रियल जो इनका नाम है, ये पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेते हैं, प्लस लास्ट के दो मैचेस में ओपन आए थे, पहले मैच में नंबर चार पे आके सैंतीस not out, एक ओवर की गेंदबाजी। बाकी विकेट अभी तक इसको किसी भी मैच में नहीं मिले। और जो है इनका इसी सीरीज में डेब्यू भी हुआ था, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि ये तीन ही मैच खेले अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के। बाकी मोहम्मद माज की बात कर ले तो मोहम्मद माज पहले मैच में ओपन आए थे और लास्ट के दो मैचेस में नंबर चार पे आके अच्छी नॉक के लिए बाईस अठारह अड़सठ पैंतीस not out. और आप देखेंगे इनका पोस्ट जो आया है, जहाँ इन्होंने फेसबुक पे पोस्ट किया है कि मैं चार नंबर पे बहुत कंफर्टेबल महसूस करता हूँ। ये फेसबुक पे अभी कल के दिन पोस्ट किए हैं कि नंबर चार पे इनको खेलना पसंद है, ये ओपन नहीं करना चाहते और नंबर चार पे आके इन्होंने अच्छी पारी खेली है बाईस और अड़सठ की। बाकी यहाँ से जो है इन्होंने नौ मैचेस में आप इनके देख लेंगे, नौ मैचेस में एक सौ अठहत्तर रन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, हाई स्कोर सिक्सटी एट का और स्ट्राइक रेट एक सौ साठ का। दो हाफ सेंचुरी भी इनके नाम है, एक इनिंग्स में यही मैच में इन्होंने बॉलिंग की थी। यहाँ पे आप देखेंगे इनके बदौलत ही आप देखेंगे कि लास्ट के मैचेस में ही इन्होंने मैच विन की थी, दो मैचेस जीते थे, एक मैच जो है हार हारे थे, तीन में से दो मैचेस जीत के आ रहे। इनके मोहम्मद माज तो एक की प्लेयर रहने वाले टीम में बिल्कुल होने चाहिए। बाकी वसीम याकूब भी एक अच्छे ऑप्शन है। आप देखेंगे फर्स्ट के दो मैचेस में इन्होंने नंबर पाँच पे किए, बट लास्ट मैच में इनसे ओपन करवाया गया, सत्रह किए और प्लस चार चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, तो सीबीसी के एक ऑप्शन ये भी निकल के आ रहे हैं। ये भी उतनी आप कह ले तो उतनी वन साइडेड मैच नहीं होगी, बट जो है टीम फेवरेट है जीतने को, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा kenya की टीम। बाकी समीर पटेल की बात कर ले तो समीर पटेल जो है लास्ट के तीन मैचेस में देखेंगे इनका बैटिंग ऑर्डर तीन छः पाँच रहा, यानी कि मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर लेंगे। नौ मैचेस में एक सौ सत्ताईस रन, एक ओवर की गेंदबाजी करके विकेटलेस गए थे, हाईएस्ट को थर्टी फाइव का। तो एक एवरेज प्लेयर है, ट्राई करना चाहते हैं ट्राई कर सकते हैं। अयाज पटेल की बात कर ले, अभी तक जो है उतने कुछ खास नहीं किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं आठ मैचेस में अड़सठ रन, हाईएस्ट को ट्वेंटी एट का रहा है। बाकी टिफेसो चौने की बात कर ले तो ये आपको चार ओवर की गेंदबाजी दे देंगे, शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, आप मिडिल ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं। देखिए इन लोगों का बॉलिंग जो रोल है ये थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, हो सकता है कोई स्पिनर भी हो, क्योंकि ऑफिशियली भी कुछ पता नहीं चल रहा है उतना, क्योंकि आठ मैचेस में आप देखेंगे कि चार विकेट निकाले हैं तो खिलाड़ी ठीक ठाक एवरेज प्लेयर है। याहिया जाकड़ा जो कि लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे, यानी कि दो मैचेस में इनको जो है तीन में से जो है दो मैचेस में बॉलिंग करवाए हैं जिसमें कि पाँच विकेट निकाले हैं। बीच वाले मैच तो not result रहा था इसलिए इनको बॉलिंग नहीं मिली होगी। बाकी नौ मैचेस में आठ विकेट निकाले हैं तो एक अच्छे ऑप्शन है, बिल्कुल आपके टीम में होने जाए। सबसे अच्छी बात एक आधी ओवर आपको डेथ में दे देंगे। जयंत विजय कुमार की बात कर ले तो जयंत विजय कुमार जो है फर्स्ट के मैच नहीं खेले थे, लास्ट के दो मैचेस खेले हैं जहाँ पे दो ओवर की गेंदबाजी करके चौबीस विकेटलेस गए थे। लास्ट मैच में कुछ करने का मौका नहीं मिला। बाकी मोलाई मटासू की बात कर ले तो तीन मैचेस खेले, तीन मैचेस में दो विकेट निकाले हैं लगभग आठ ओवर की गेंदबाजी करके। तो आठ मैचेस में आप टोटल देखेंगे चार विकेट निकाले, एक एवरेज से प्लेयर है, ट्राई कर सकते हैं। बाकी थमा गलाडिन की बात कर ले तो थमी गलाडिन जो है तीन मैचेस में जो है एक मैचेस नहीं खेले थे, बाकी दो मैचेस में तीन ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट निकाले हैं। टोटल सात मैचेस में जो है पाँच विकेट निकाल के आ रहे हैं, तो उतना एवरेज से ही आप मान के चलिए। मोहम्मद अरबाज जो कि मुझे ठीक ठाक ऑप्शन लगे थे, बट इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक ही मैच डेब्यू किया है, उसके बाद I think कि फिट नहीं है या कोई इशू है जो कि नहीं खेल रहा है। अगर खेलते हैं तो आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे। सत्रह गेंदों में इक्कीस रन किए थे, नंबर छः पे आके प्लस अच्छी गेंदबाजी किए थे, दो ओवर दस रन एक विकेट, दूसरा चौथा किए थे। तो ये खिलाड़ी भी आपके लिए एक गेम चेंजर ट्रंप पिक रहने वाली अगर खेलते हैं तो। वहीं मोहल की लेले की बात करें, लास्ट मैच में नहीं खेले थे, लास्ट के दो मैचेस में आप देखेंगे बहुत ही नीचे लोअर में बल्लेबाजी करते हैं। टोटल चार मैचेस में ग्यारह रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर सात करा है। अब यहाँ से जो है इनके टीम से जो है कुछ प्लेयर अभी तक नहीं खेले। हुसैन अमर उमर, आप इनके स्टेट देख सकते हैं, छः मैचेस में तीन विकेट, उतना कुछ खास है नहीं। लेमको लेको की बात कर ले तो ये आपको मुझे जो स्टेट्स मिले 2022 में एक डोमेस्टिक मैच हुआ था, वहाँ पे इन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लिए थे, ओपनिंग में गेंदबाजी करने आए थे। फैसल कादिर के मेरे पास स्टेट्स अवेलेबल नहीं है। अब हम चलते हैं अपने डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पर करेंगे। तो ये विकेट कीपिंग सेक्शन से आई करीम इंपॉर्टेंट रहेंगे, बट यहाँ से मैं आपको बता दूँ एस पटेल उतने कुछ खास नहीं है, बट सी टेलाली इनके टीम के कैप्टन है और अच्छी खासी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, इनका ध्यान रखना है। एस सिंह खेलते हैं डायरेक्टली ओपन करते हुए दिख जाएंगे, इनका भी ध्यान रखना है। बाकी यहाँ से देखिए मैं आर पटेल, दोनों आर पटेल को लिया है। इस आर पटेल का एडवांटेज क्या रहेगा, नंबर चार पे आते हैं वैसे, बट ये आपको अच्छी खासी बॉलिंग करा के दे सकते हैं। बाकी आ, ये वाले आर पटेल आपको उतनी बॉलिंग नहीं देंगे, बट ये कंफर्म है खेलेंगे तो ये ओपन कर जाएंगे। अब यहाँ से जो है अगर पी शर्मा खेल जाते हैं तो उस केस में आर पटेल फिर नहीं खेलेंगे, ये हो सकता है।
और पी शर्मा के खेलने के इस मैच में भी चांस है। वैसे अभी फिलहाल जो खेले हैं लास्ट मैच में मैं उनको ले रहा हूँ। यहाँ से देखिए मोहम्मद अरबाज अगर खेलते हैं तो आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, बट पहले ही मैच में खेलने के बाद ये नहीं खेले हैं, आपको गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों ये टॉप ऑर्डर में दे देंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस चार तीन से चार ओवर की गेंदबाजी दे देंगे। यहाँ से एम खान जो कि नंबर चार पे आ रहे हैं, अच्छी खासी बल्लेबाजी भी कर रहे हैं और बॉलिंग वैसे नहीं कराते बट खिलाड़ी ठीक ठाक है। यहाँ से देखिए सचिन बोडिया एक डिफरेंशियल पिक रहने वाले है क्योंकि लास्ट मैच में इन्होंने तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे और आप देखेंगे तो ये टीम के कैप्टन भी है, तो हो सकता है कि ये बॉलिंग भी कर जाए एक आधी ओवर, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आप जीएल में ही इन लोगों को ट्राई कीजिएगा। बाकी यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से सी भैया जो कि ओपन आएंगे, टी गलाडविन जो कि ठीक ठाक ऑप्शन है, बिल्कुल टीम में ट्राई कर लेंगे। बाकी यहाँ से टी से एक डिफरेंशियल पिक रहने वाली है आपको कुछ ओवर की गेंदबाजी प्लस नंबर चार से पाँच पे अगर पहले बल्लेबाजी आती है तो हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, छक्के बहुत मारते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। डब्लू याकूब जो कि नंबर चार से पाँच पे आपको बल्लेबाजी दे देंगे। लास्ट मैच में I think कि ओपन भी आ गए थे, तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, खिलाड़ी शानदार है, आपको बॉलिंग भी करा के देंगे। बाकी सेम नगोजे इंपॉर्टेंट रहेंगे, विराज पटेल इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब यहाँ से जो है वाई जकड़ा जो है डेथ बॉलर के रूप में मैं इनको ले लिया हूँ। अब देखिए इन लोगों के पहले गेंदबाजी आती है तो मैं टी चौन्ना या एम मटोसा के साथ भी जा सकता हूँ। अगर इन लोगों की आ जाती है तो मैं यहाँ पर पी टिकलोज या फिर इवन की टी सेक या तो फिर आप यहाँ से एस बुदिया इन लोगों को ट्राई कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल के लिए मैं ये सोच रहा हूँ कि kenya की पहले गेंदबाजी है, मैं यहाँ से पीटर को लेके जा रहा हूँ, पीटर लंगड़ जो है मैं अभी जो है हमारे फ़िलहाल के लिए ये टीम है। बाकी जो भी फाइनल टीम होगी वो आएगी आफ्टर टॉस, यानी कि टॉस के बाद। तो इसलिए आपको टेलीग्राम में जुड़ना ज़रूरी है। और मैं ये कहूँगा कि आप अपनी टीम बनाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आ, मैं कभी ये नहीं कहता कि आप हमारी टीम को कॉपी करके खेलो। आप अपनी टीम बना सकते हैं, सारे प्लेयर के स्टेट दे गए दे दिए गए हैं, आप हमसे अच्छी टीम क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप बात कर ले सीबीसी के, तो सीबीसी के लिए यहाँ पे जो ऑप्शन निकल कर रहे हैं सबसे बेस्ट ऑप्शन तो आपको सीओ बोया ही देखेंगे, क्योंकि ये आपको ओपनिंग दे देंगे बट अभी तक बॉलिंग नहीं किए हैं, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। बाकी आर पटेल एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं, दोनों आर पटेल अच्छे ऑप्शन हैं। अगर ये गेंदबाजी कर लेते हैं इस केस में अच्छे हैं, बाकी आर पटेल ये वाले जो है आपको सीबीसी दे देंगे। यहाँ से इरफान करीम पहले बल्लेबाजी आती है तो इरफान करीम, या गेंदबाजी भी आती है तो एक अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं इरफान करीम। ये क्यों? क्योंकि इरफान करीम जो है विकेट कीपिंग कर रहे हैं, एक कैचिंग के जो होते हैं आठ पॉइंट प्लस एक स्टंपिंग के होते हैं बारह पॉइंट। अगर ये दो स्टंपिंग कर दिए तो यहाँ पे बारह दूना चौबीस पॉइंट और आठ दूना सोलह पॉइंट, तो आपको चालीस पॉइंट आपको सिर्फ जो है विकेट कीपिंग से मिलेंगे। बाकी ये तो आपको मिल जाएंगे आपको बल्लेबाजी में। बल्लेबाजी में अगर बीस रन भी बना देते हैं तो बीस पॉइंट तो आपको ऐसे मिल गए, और प्लस इसमें एक आधी चौके छक्के होंगे तो इनके पॉइंट, तो ये आपको साठ से सत्तर पॉइंट वैसे ही दे देंगे। तो सीबीसी के लिए एक अच्छा ऑप्शन है इरफान करीम भी। आप जीएल में इस चीज़ को मान के चलिएगा कि आपको दे सकते हैं पॉइंट। बाकी सीओ भैया तो रहेंगे ही। बाकी विराज पटेल जो है एक बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, चार ओवर इनके कहीं नहीं जाएंगे, सैम नगोची के चार ओवर कहीं नहीं जाएंगे। बाकी डिफरेंशियल में पीटर है और भी जो भी बॉलर को आप ले रहे हैं आप उनको ले सकते हैं। देखिएगा तो अभी इनके प्रॉपर मैंने तीन ही बॉलर पिक कर पाई है यहाँ पे, जो इनके मेन तीन बॉलर है यही तीन बॉलर है, अभी ये इनको भी मेन नहीं कर सकते, तो आप इनके बॉलर और भी बढ़ा सकते हैं। आप इस मैच में बिल्कुल रिस्क ले सकते हैं अगर पहले फील्डिंग आ जाए तो। तो ये अभी हमारी फाइनल टीम नहीं है। बाकी यहाँ से इनके तरफ से आप डब्लू याकूब को सीबीसी ट्राई कर सकते हैं अगर पहले बल्लेबाजी या गेंदबाजी आए। और यहाँ से इनके तरफ से वाई जकड़ा अगर पहले गेंदबाजी आती है तो आप बीसी एक आधी टीम में ट्राई कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छी तरीके से समझा पाया हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पाया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.